कि क्या छोटे बच्चे की परवरिश के लिए, उसकी देखरेख के लिए, उसे मेंटेन करने के लिए अगर पति पत्नी से या उसके परिवार वालों से पैसे की डिमांड करता है तो क्या वो दहेज की डिमांड में फॉल करेगा? क्या पत्नी या उसके परिवार वालों से बच्चे की मेंटेनेंस के लिए पैसे की डिमांड करना चार सौ अट्ठानवे ए के तहत या dowry प्रोहिबिशन एक्ट के तहत अपराध माना जाएगा? नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहाँ मिलती है आपको सही लीगल नॉलेज और सही लीगल एडवाइस। दोस्तों, आज हम चार सौ अट्ठानवे ए और dowry प्रोहिबिशन एक्ट के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ पॉइंट पर ऑनरेबल supreme court की और हाई कोर्ट की बहुत ही इंपॉर्टेंट और लैंडमार्क जजमेंट्स पर बात करेंगे। दोस्तों, एक पत्नी अपने और अपने बच्चे के भरण पोषण, मेंटेनेंस के लिए पति पर केस कर सकती है, ये उसका एक कानूनी अधिकार है। लेकिन अगर पति शादी के बाद कभी भी अपनी पत्नी से पैसे मांग लेता है या पत्नी को कह देता है कि वो अपने माता-पिता से पैसे ले आए, थोड़ी पति की मदद कर दे, तो पति पर दहेज मांगने का आरोप लग जाता है। उस समय ये देखा नहीं जाता कि पति की क्या इंटेंशन है, पति किस पर्पस से वो पैसे मांग रहा है। दोस्तों, आज हम एक ऐसे ही केस के बारे में बात करेंगे जहां पर एक पत्नी के द्वारा अपने पति और ससुराल वालों पर चार सौ अट्ठानवे ए और dowry प्रोहिबिशन एक्ट के तहत केस फाइल किया गया। ये आरोप लगाए गए कि पति और ससुराल वालों के द्वारा पत्नी से पैसे की डिमांड की गई और पत्नी का यहां तक आरोप था कि उस पैसे के लिए पत्नी पर अत्याचार भी किए गए। दोस्तों, ऐसी सिचुएशन में 99% लोग डर जाते हैं क्योंकि उन्हें कानून की पूरी जानकारी नहीं होती। लेकिन आज जो केस हम डिस्कस करेंगे वो एक क्लासिक एग्जाम्पल है कि कैसे हम दहेज के कानून को मिस इंटरप्रेट कर देते हैं और अपने आप को दोषी मानने लगते हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपने वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए। इनकेस आपकी कोई भी लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप अर्जेंटली मुझसे बात करना चाहते हैं, अपने मैटर को डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप कॉल मी फॉर एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं या ईमेल से भी मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। दोस्तों, इस केस में एक पत्नी के द्वारा अपने पति और उसके परिवार वालों के खिलाफ चार सौ अट्ठानवे ए और dowry प्रोहिबिशन एक्ट के तहत केस फाइल किया गया। दोस्तों, यहाँ पर यह बताना जरूरी है कि यह केस पत्नी के द्वारा शादी के 10 साल के बाद फाइल किया गया था। पत्नी के द्वारा आरोप लगाया गया कि बेटी के पैदा होने के 3 साल के बाद पति और सास ससुर ने पैसे की डिमांड की। पत्नी को कहा कि वो अपने घर से दस हजार रुपये लेकर के आए ताकि जो बेटी है उसकी देखरेख हो सके, उसका पालन पोषण वो कर सकें, उसे मेंटेन कर सकें। और ससुराल वालों ने अपनी इस डिमांड के चलते पत्नी को फिजिकली और मेंटली टॉर्चर भी किया। दोस्तों, पत्नी की कंप्लेंट के बेसिस पर एफआईआर दर्ज हुई, पुलिस के द्वारा इन्वेस्टिगेशन करके कोर्ट में चालान पेश किया गया। दोस्तों, ट्रायल कोर्ट के द्वारा केस के फैक्ट्स और एविडेंस के बेसिस पर पति और उसके परिवार वालों को दोषी पाया गया और सेक्शन 498A और Dowry प्रोहिबिशन एक्ट के तहत सजा सुनाई गई। यानी कि कोर्ट का मानना था कि ससुराल वालों ने Dowry की डिमांड करी है और Dowry की डिमांड करके पत्नी पर अत्याचार किया है। दोस्तों, इसके बाद पति और उसके परिवार वालों ने ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को सेशन कोर्ट में चैलेंज किया, लेकिन सेशन कोर्ट ने भी उन्हें किसी भी तरह का कोई रिलीफ नहीं दिया और नीचे वाली कोर्ट की जो जजमेंट थी उसे बरकरार रखा, कायम रखा। इसके बाद पति पक्ष के द्वारा ऑनरेबल हाई कोर्ट के सामने रिवीजन पिटीशन फाइल की गई। दोस्तों, हाई कोर्ट के सामने जो मेन लॉ पॉइंट था वो ये था कि क्या छोटे बच्चे की परवरिश के लिए, उसकी देखरेख के लिए, उसे मेंटेन करने के लिए अगर पति पत्नी से या उसके परिवार वालों से पैसे की डिमांड करता है तो क्या वो दहेज की डिमांड में फॉल करेगा? क्या पत्नी या उसके परिवार वालों से बच्चे की मेंटेनेंस के लिए पैसे की डिमांड करना 498A के तहत या Dowry प्रोहिबिशन एक्ट के तहत अपराध माना जाएगा? और इस बात को लेकर के अगर पति पत्नी पर या ससुराल वाले पत्नी पर अत्याचार करते हैं तो क्या वो अत्याचार 498 के दायरे में आएगा? दोस्तों, इन पॉइंट्स को डिसाइड करने के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा टाइम टाइम पर लैंडमार्क जजमेंट दी गई हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की landmark judgement Bachni Devi versus state of Haryana और Satvir Singh versus state of Punjab में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया था कि दहेज के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है वो ये है कि क्या वो दहेज की demand in consideration to marriage है, यानी कि अगर वो दहेज की डिमांड पूरी नहीं की गई तो शादी को ही खत्म कर दिया जाएगा, डाइवोर्स दे दिया जाएगा। ऐसे में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि अगर दहेज की डिमांड का शादी से दूर दूर तक लेना देना नहीं है, यानी कि दहेज मिले या ना मिले शादी फिर भी चलती रहेगी, कायम रहेगी, तो उसे दहेज की डिमांड नहीं कहा जा सकता। केवल और केवल उस स्थिति में डिमांड को दहेज की डिमांड कहा जाएगा जहां पर डिमांड ना पूरी होने पर शादी तोड़ने की धमकी दी जाए या शादी तोड़ दी जाए। दोस्तों, इसी तरह ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की landmark judgement Girdhar versus state of Maharashtra में भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया कि मैरिड लाइफ में पति पत्नी के बीच में लड़ाई झगड़ा, डिफरेंसेस चलते रहते हैं। ऐसे में अगर एक स्पाउस दूसरे को ये कहे कि वो मर जाए तो वो भी के दायरे में नहीं आएगा, अत्याचार के दायरे में नहीं आएगा। दोस्तों, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की इन्हीं जजमेंट्स के बेसिस पर हाई कोर्ट का कहना था कि नवजात शिशु के पालन पोषण के लिए, उसकी देखरेख के लिए अगर पति पत्नी से या पत्नी के परिवार वालों से पैसे की डिमांड करता है तो ना तो वो dowry प्रोहिबिशन एक्ट में फॉल करेगा और ना ही चार सौ अट्ठानवे में फॉल करेगा। दोस्तों, ऐसे में ऑनरेबल हाई कोर्ट के द्वारा पति और उसके परिवार वालों की रिवीजन पिटीशन को अलाउ किया गया, उन्हें बरी किया गया और पत्नी के चार सौ अट्ठानवे ए और dowry प्रोहिबिशन एक्ट के केस को खत्म किया गया। दोस्तों, इस केस, इस जजमेंट पर आपके क्या विचार हैं जरूर शेयर कीजिएगा। यदि आपकी कोई लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। इस जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और अपने केस के फैक्ट्स के अनुसार यूज भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।